नमस्कार मैं हुश्मानी बिहारी नियूस में आपका स्वागत है खबडो की ओर बठने से पहले एक नजर सुर्खियों पर अंतराश्ट्री रगवी खिलाडी के आगमत पर हुआ भव्य स्वागत नितीश कुमार मुख्यमंत्री तो तेजस्वी यादब निली उपमुख्यमंत्री पद की शपत नितीश कुमार के इस्तिफ़े के बाद पहली बार बोले सुशील मोदी NDA में तूट के बाद रोहनी आच्वारिया का नहीं रहा खुशी का ठिकाना साइबर अपराधियों से रही 2400 घंटे बिल्कुल अलर्ट अब चलिए बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों के और विस्तार से नितीश कुमार मुख्यमंत्री तो तेजस्वी यादब ने ली उपमुख्यमंत्री पद की शपत विहार में सियासी हलचल के बीच नितीश कुमार और तेजस्वी यादब ने आज राजपाल फागु चोहान के सामने अपने अपने पद और गोपनियता की शपत ली जहां एक बार फिर से नितिश कुमार ने मुख्य मंत्री और तेजस्वी आदब ने उप मुख्य मंत्री के पद की शपत लिए नितिश कुमार ने अपने राज़ुरुतिक जीवद में आठवी बार बिहार के मुख्य मंत्री पद की शपत लिए पहले से ही जुले के खिलारी खेल प्रेमिय और खेल सिक्षक अगवानी के लिए मौजूद थे मालूम हो कि इंडोनेश्य की राजधानी जाकार्टा में 6-7 अगस्त को रगवी टूनामेंट में आउजित हुआ था इसमें भारत सहित कुलाथ देशों की टीमें हिसा ली थी भारती महिला सिनियर टीम में नवादा के बिटिया आरती भी शामिल हुई थी और इस टूनामेंट में भारत उपविजदा बना था इंडिये में तूट के बाद बिहार बिजेपी नेताओं और कारेकरताओं का धरना परदर्शन जाएगा वीजेपी इस तरह की सरकार विरोधी गतिवीधी निरंतर जारी रखेगी इन जीलों में बारिश और वजरपात को लेकर मौसम भागनी किया अलर्ट प्रदेशपर में आज सुबस से मौसम में आशानक से बदलाओ देखा गया है सुबस से राजधानी पटना सहीत प्रदेश के 25 जिलों में हवाओं की गति 40-50 किलोमेटर परती घंटे की रही है वही आसमान में बादल छाय रहे जिसकी वज़व से इन जीलों में मौसम सुहाना हो गया है वही कहीं कहीं पर हलकी से मध्यमस्तर की बारिश भी दरज की गई है वही मौसम भागने राजधानी पटना सहीत बिहार के दक्षवी भाग के जिलों में विश्येस तोर परवारिश और वजरपात को लेकर अलर्ट रहने को कहा है लोगों से यह आग्र किया गया है कि वे सतरक और साफधान रहें तेजस्वी यादव के नित्रित में विहार के नौजवानों को मिलेगी 15 लाख रोजगार जद्यू का NDA से बाहर होनी के बाद तमाम राजधुनितिक पाजियों के बीच परतिकिरियाओं का दौर जारी है इसी कड़ी में जद्यूक परदेश महासेचीफ डौक्टर चकरपान हिमान्शू ने कहा कि विहार की राजधुनिति में जूए से मुक्षमत रुनितिश्कमार का अलग होना देशुहित में देश्व के राजधुनिति के लिए और महागटवंदन के लिए शुब संकेत है उन्होंने कहा कि जब से देश में भाजपा की सरकारा आई है कमर तोर महंगाईल आई है भाजपा के देश की नौजवान को दो करोर नौकरी देनी का वादा हवा हवाई रह गया है साइबर अपरादियों सिब रहे 24 गंटे बिलकुल अलर्ट जिस रफ्तार से हम लोग डिजिस्टिलाइजिशन की ओरते से बढ़ रहे हैं उतना ही साइबर क्राइम की संख्या भी बढ़ रही हैं आए दिन लोग साइबर अपरादियों के चंगुर में फस जाते हैं कोई भी बना कर पैसे की डिमांड करने लगता है यहां तक की एटियों में गड़वरी कर पैसे निकाल लिये जाते हैं इस बार तो साइबर अपरादियों ने हदी कर दिया मुझफरपुर के डियम का ही फरजी वाच्शिप अकाउंट बना डाला जिसकी शिकायत दर्ज की गई है ज पहली बार बोले सुषिल बोदी मुख्य मंत्री द्वारा इस्तिफा देने के बाद भाजपा के निताओं की भी लगातार प्रकिडिया आ रहे हैं इस बेचपुर्व उप मुख्य मंत्री सुषिल कुमार मोदी ने नितिश कुमार के उस आरोप पर पलटवार करते हुए कह जिसमें नितिश कुमार ने कहा था कि भाजपा जद्यू के विधायकों को तोड़ना चाहती थी इस पर सुषिल मोदी ने ट्वीट करते हुए लिखा कि यह सडासर सफेद जूट है कि भाजपा ने बिना नितिश उजी की सहमती के RCPC को मंत्री बनाया था यह भी जूट है क भाजपा जद्यू को तोड़ना चाहती थी तोड़ने का बहाना खोज रहे थे वही उन्होंने कहा कि भाजपा 24 से लोग सबाचुरा में परचंट बहुमत से आएगी ICIMS के बाद IGIC में पहली बार शुरू हुई open heart surgery IGIMS के बाद इंद्रा गांधी हिर्दै रोग संस्थान IGIC में पहली बार open heart surgery भी ते दिन मंगलवार से आरम हो गई है पहली surgery वैश्वाली जुले के महनार निवासी 35 वर्षी यूवक की हुई उसका open heart surgery के माधिम से आज ही receptor defect operation किया गया इस सुबिधा से बिहार में आप लोगों को हिर्दै की समस्याओं से जूच रहे जिन्हें open heart surgery की ज़रूरत है उन्हें काफी फाइदा होगा खास बात या है कि जिस पहले मरीज का operation किया गया वह ने शुर्क हुआ अईश्मान भारती योजना के थैत उपचार किया गया नितिश कुमार शुर राजट को निगल जाए, जदियू के दुर्विरोधी कह जाने वाले राजट के साथ जानी के आखर, नितिश कुमार की मनसा क्या है, इस सवाल पर बिहार की जझनता के अचकले भी तेज हैं, इसका जवाब हर कोई जानना चाहता है, इसको लिकर संजु जासवाल ने आज पत्रकारों से बात करते हुए कहा कि नितिश कुमार और जद्यू के अध्यक्ष ललन सी ही तेजस्वी यादव के मौल घुचाले के कागस दिखाते थे उन पर कारवाई करनी की बात कहते थे लेकिन आज नितिश और ललन उसी तेजस्वी के साथ चल देवी शाहनवाज हुसैन, रामसुरत रायस समेट सभी नेताओं ने आज धर्णा प्रदर्शन किया इस दोरान बिजेपी प्रतंच कस्ते हुए राजत नेता भाई विरेंद्र ने कहा कि बिजेपी को धर्णा देने के लिए रखेंगे, बिहार की जनता को बहुत लूटा बहुत वरस्टा चार किया है, लोगों को राणदा है, अब सही ढंक से सरकार चलेगी बीजे-पी ने बहुत तंग किया है, लोगों को बहुत परिशान किया है, महा कचवन्दन की सरकार बनने से बिहार की जनता बहुत खुश है इंडीये में तूट के बाद रोहिणी अचाड़िया का नहीं रहा खुशी का ठिकाना लालो यादव की छोटी बेटी रोहिणी अचाड़िया में कुछmee विशेस दिख रहा है बिते दिन मंगलवार से ही इंडिये में तूट के बाद वो लगाता ट्वीट पर ट्वीट कर रही है रोहनियाचारिया ने एक ट्वीट में लिखा कि एक बार फिर सब को देना है समान लालो जी का यही है पैगाम वहीं बिजेपी द्वारा दिये जो रहे धरनी को लेकर रोहनियाचारिया ने ट्वीट कर लिखा कि तेजस्वी ने उन्हें बना दिया धरना वीर युवाओ को जो बना रहे थे अगनी वीर वहीं बेरोजगार युवाओ को लेकर उने लिखा कि बेरोजगार युवाओ की लगी हाई बिहार से बिजे पीका हो गया टाटा बाई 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 देशपर में आए 20,000 से कम कोरोना के मामले किंद्रे स्वास्त मंत्राले द्वारा आज फियानी मंगलवार को जारी कि कोरोना रिपोर्ट के अनुसार पिछले चौबस घंटे में कोविट-19 के 16,000 से 47 नए मामले सामने आये हैं वहीं बिहार की बात करे तो यहां बीते दिन जारी के पिछले 24 घंटों के आक रोके अनुसार कोरोना संग्रुमन के मामले में मामूली कमी आई है जिसके बाद राजभर के कुल 133 कोरोना के नए मरीज मिले हैं वहीं राजधानी पटना की बात करे तो यहां सबसे अधिक 43 नए मामले सामने आए हैं वहीं बीते दिन पिछले जाबस घंटे में कुल 113453 कोरोना की सेंपल के चौच की गई है जहां 160 मरीज ठीक होकर घर भी वापस लोटे हैं इस खिलाडी ने बताया पाकिस्तान आखिर क्यों वर्ल्ड कप में भारत से लगातार हार रही थी पिछल पहले टी-20 वर्ल्ड कप और 50 ओवर्ल्ड कप को मिला दे तो 12 बार दोनों टीमों का सामना हुआ था और एक बार भी पाकिस्तान जीत दर्श नहीं कर सकी थी पाकिस्तान के मधिकरम के बलेवाज शोय मक्षूद ने बताया कि आखिर पाकिस्तान की टीम के साथ ऐसा क्यों हो किरकेट पाकिस्तान डॉटकॉम पर बात करते हुए मक्सूद ने बताया कि विश्व कप मैचों में भारत के खिलाफ हरी श्वट की लगतार हार का कारण यह है कि पाकिस्तानी टीम अती उत्साहित हो जाती है हालांकि हाल के दीनों में हमारी टीम ने भारत पाक मैचों को सामान हे रूप से बिवहार करना शुरू कर दिया है और इस से हमारे परदर्शन में भी सुधार हुआ है नितिश कुमार का भाजपा से मो भंग होने पर बोले परशांद के सोर देश के बड़े रन नितिकारों में से ये परशांद के सोर से जब पूछा गया कि खबरे आ रही थी कि नितिश कुमार नाराज है उनका विजपी के साथ मेल नहीं हो पा रहा है तो क्या ये सिर्फ नाराजगी थी या अस्क्रिप्ट पहले लिखी जा चुकी थी इस पर परशांद के सोर ने कहा कि नाराजगी की बात नहीं है मुझे जहां तक लगता है 2017 के बाद जिस फॉर्मिशन में नितिश कुमार थे उसमें वह मुझे कभी सहस नहीं लगे लोगों के सामने भले ही पोजिशनी कैसी भी रही हो जिस तरह का कमफर्ट बिजपी और ज साथ छोड़नी की वज़व क्या थी सुशिल मोदी ने आज खुलासा किया कि नितिश कुमार के निकटस्थ जद्यू नेताओने हाली भाजपा के शुर्स नेत्रित्यों से नितिश कुमार को उपड़ाश्चपती बनाने की बात कही थी हालांकि भाजपा ने इस पर विचा नहीं कर पाएंगे क्योंकि अति पिश्टवा अब उनके साथ नहीं है इते दिन हमारे दोड़ा पूछेए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब में कॉमेंट सेक्शन में लिकर दिया था जिन्होंने पूछेए सवाल का जवाब दिया है उनके न माग अच्वन दिन की नई सरकार में आपको क्या लगता है रोजगार की समस्या हल हो जाएगी अपना जवाब में कॉमेंट सेक्शन में लिकर जरूर बताया आज के लिए बस इतना ही बिहार की तमाम खबर के साथ बने रहने के लिए देखते रहें बिहारी न्यूस और लाइकन दवाना ना भूले धन्यवाद